हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you will be better, fine and healthy. तो गाइज सीधी बात, नो बकवास। आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे ऐसे सेंटेंस आप कभी ना कभी बोले होंगे या किसी के द्वारा सुने होंगे। क्या है वो? मुझे लगा ही था कि आज बारिश होगी, ठीक है, या फिर मुझे लगा ही था कि वह नहीं आएगा, ठीक है, मुझे लगा ही था कि आप मेरी मदद करेंगे, मुझे लगा ही था कि वह मुझसे मिलने आएगी। तो यहां पर गाइज हमने सिर्फ चार सेंटेंस लिए हैं, लेकिन इस तरह से ढेरों सारे सेंटेंस आ सकते हैं कि मुझे लगा ही था ऐसा होगा, वैसा होगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। तो ऐसे सेंटेंस को अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे, ठीक है, तो आइए इस वीडियो के माध्यम से सीखते हैं। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। सबसे जरूरी बात कि वीडियो के तक बने रहना, ठीक है। तो देखिए ऐसे सेंटेंस को बनाने के लिए हम एक स्ट्रक्चर का यूज करेंगे, ठीक है। अब वह स्ट्रक्चर है, सबसे पहले आपको लिखना है आई हैड अ हंच, ठीक है, आई हैड अ हंच, और उसके बाद आपको लगाना है दैट, ठीक है, इतना कॉमन रहेगा। अब उसके बाद क्या करना है, सब्जेक्ट लगाना है, उसके बाद वुड लगाना है, ठीक है, V1 ऑब्जेक्ट, ठीक है। इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम लोग ऐसे सेंटेंस को हम लोग क्या करेंगे, तो स्ट्रक्चर को हम लोग फिर से देख लेते हैं। I had a hunch that subject would V1 object, ठीक है। अब फर्स्ट वाला देखिए एग्जांपल हम लोग सोल्व कर लेते हैं। मुझे लगा ही था कि आज बारिश होगी। मुझे लगा ही था के लिए हम लोग यूज करेंगे आई हैड अ हंच दैट, उसके बाद क्या है, आज बारिश होगी, तो सब्जेक्ट में क्या आ जाएगा, इट। वुड हमारा कॉमन रहेगा, वुड रेन टुडे, ठीक है। तो मुझे लगा ही था आज बारिश होगी, क्या बोलेंगे, I had a hunch that it would be rain, sorry it would rain today. अब नेक्स्ट वाला देखते हैं क्या है, मुझे लगा ही था कि वह नहीं आएगा, तो क्या हो जाएगा, I had a hunch that he would not come, बन गया, वेरी सिंपल। मुझे लगा ही था वह नहीं आएगा, आई हैड अ हंच, मुझे लगा था, ठीक है, that he would not come. I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए एक और एग्जांपल है उसको भी देख लेते हैं। मुझे लगा ही था कि आप मेरी मदद करेंगे, ठीक है, तो कैसे बोलेंगे इसको, आई हैड अ हंच that you would help me. ठीक है, मुझे लगा ही था कि आप मेरी मदद करेंगे। I had a hunch that you would help me. तो आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा कैसे सेंटेंस को कैसे बोलना है। ठीक है, और आपको समझ में आ गया है तो देखिए नेक्स्ट वाला एक और है जो कि ये आप बताएँगे, मैं नहीं बताऊँगा। क्या है, मुझे लगा ही था कि वह मुझसे मिलने आएगी। अब ये कैसे बोलेंगे, अगर ये स्ट्रक्चर का आप समझ चुके हैं तो जल्दी से आप क्या करेंगे कि कमेंट बॉक्स में इसको क्या करना है, कमेंट करना है कि इसको हम कैसे बोलेंगे। और आपको जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि देखिए मुझे लगा ही था तो I had बोल दिए, लेकिन अगर ऐसा बोलना होगा कि तुम्हें लगा ही था, उसे लगा ही था, हम लोगों को लगा ही था, तो उस कंडीशन में यहाँ पे सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग आएगा, जिसको जो लगेगा, जैसे I, he, you, we, they, Ram, Shyam, जो भी आएगा, तो यहाँ चेंज भी हो सकता है। मुझे के जगह पर तुम है, उसे, इस तरह से रहेगा, तो आई के जगह पर वो सब्जेक्ट चेंज हो सकता है। तो आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।